हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के सामने ये बहुत ही खूबसूरत सा दो कलर के ऊन में बॉर्डर डिजाइन बताने जा रही हूँ। जैसा कि आप देख पा रही हैं, यहाँ पे मैंने एक एक लाइन दोनों को अप्लाई किया है और ये उल्टा मैंने पहले स्टार्टिंग में दो फंदे बीने हैं, उसके बाद फिर लास्ट में भी मैंने दो फंदे स्टार्टिंग में उल्टे बीने हैं और बीच में मैंने ये बॉर्डर डिजाइन बनाए हैं। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को ये डिज़ाइन पसंद आएंगे। अगर पसंद आते हैं तो हमारे वीडियो को लाइक कर लें और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो वो आप तक पहुंच सके और आप उस वीडियो का देख करके इस्तेमाल कर सकें। तो फ्रेंड्स चलिए बनाते हैं इस बॉर्डर को। तो जितना भी आपको जितने फंदे में बॉर्डर बनाने हैं उतने आप निकाल लें और इस तरीके से उल्टा जो है दो सिलाई यहाँ पे बीन लें। मैंने यहाँ पे एक सिलाई बीना है सैंपल के तौर पे। आप जो है यहाँ पे दो सिलाई जितना चौड़ा आपको बनाना है उस हिसाब से यहाँ पे दो तीन सिलाई उल्टा ही और रॉन्ग साइड से भी उल्टा और राइट साइड से भी उल्टा बीन करके कंप्लीट कर लेंगे। अब जो है हम इसमें अलग कलर के ऊन का इस्तेमाल करेंगे, जैसा कि दो कलर का आप इस्तेमाल कर सकती हैं। तो यहाँ पे देखिए पहले घर को हम ऐसे स्किप करेंगे, बहुत ही आसान है इसे बनाना। पहले फंदे को हम स्किप करेंगे और एक फंदा यहाँ पे इस तरीके से ऊन को जोड़ते हुए सीधा बीन लेंगे। देखिए उसके बाद सेकंड जो फंदा है, ये जो उल्टा नज़र आ रहा है, यहाँ से हम हमेशा लेते हैं। अब हम इसके नीचे से इस यहाँ पे सिलाई इन करेंगे ऐसे और यहाँ से फंदे निकालेंगे इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, जो नीचे होल है उसमें हम सिलाई को इन कर रहे हैं और यहाँ से फंदे निकाल रहे हैं और इसको छोड़ देंगे। वापस से हम इसे जो है देखिए एक फंदे ऊपर से लेंगे और जस्ट इसके नीचे वाले में इस तरीके से सिलाई को इन करेंगे और यहाँ से फंदे निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, फिर इसको हम छोड़ देंगे। फिर इसके एक फंदे ऊपर से और एक फंदे जो है इसके ऐसे नीचे से लेंगे इस तरीके से। देखिए ये फर्स्ट रो है राइट साइड से एक फंदे ऊपर से लेंगे, एक फंदे जो है ये गांठ जो नज़र आ रहे हैं इसके नीचे से लेंगे। देखिए फिर इस तरीके से एक फंदे ऊपर वाले धागे को लेंगे और एक फंदे जो है इसके जस्ट इस यहाँ से नीचे से निकालेंगे। इसको छोड़ेंगे, इसके एक फंदे ऊपर से लेंगे और एक फंदे यहाँ नीचे से निकालेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से पूरी रो जो है आपको ऐसे बीन लेना है। ये लास्ट फंदे हैं तो इसे हम ऐसे ही बीन लेंगे। तो ये कुछ इस तरीके से फर्स्ट रो नज़र आएगा। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड से सेकेंड रो। सेकेंड रो में देखिए जो फंदे हमने यहाँ पे स्किप किए हैं, जो हमने स्किप किए हैं उसे हम बीनेंगे। तो ये जो है दो फंदे पहले को हम इस उतार लेंगे और दूसरे को हम ऊन पीछे लेके जाके ऐसे उल्टा बीनेंगे। देखिए इस तरीके से एक फंदे हमने उल्टे बीने, दूसरे वाले जो ये फंदे नज़र आ रहे हैं जो हमने उतारे हैं उसको और इस दोनों को हम लेकर के एक साथ ही यहाँ पे ऐसे बीनेंगे। देखिए इस तरीके से फिर एक फंदे सीधे, फिर ये एक और एक ये दो, दोनों को लेकर के हम ऐसे बीनेंगे। इसको हम ऐसे चढ़ा देंगे, उसके बाद फिर ऐसे दो को हम एक करेंगे। देखिए फिर से एक को हम एक फंदे बीनेंगे, फिर इस वाले फंदे को इसके ऊपर में चढ़ा लेंगे सिलाई में और इन दोनों को हम एक करेंगे। वापस से हम एक फंदे बीनेंगे और ये जो हमने स्किप किए थे उसको लेकर के हम ऐसे बीनेंगे। तो इस तरीके से ये रॉन्ग साइड से जो है हमें इस पूरे सिलाई को बीन करके कंप्लीट कर लेना है। एक फंदे सिंपल सिंगल और दूसरे वाले इसको ऊपर चढ़ा करके और दो का एक करना है। इस तरीके से ये सेकंड रो हमें कंप्लीट कर लेना है। देखिए लास्ट में एक इस तरीके से बनेगा। अब हम आ जाते हैं थर्ड रो में। इसमें कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा है। अब हम वापस से इस वाले फंदे जो एक सिंगल हमने बीने हैं उसे हम यहाँ पे, अब देखिए यहाँ पे बहुत ही साफ-साफ नज़र आ रहे हैं। ये जो रेड वाले हैं डबल फन जो फंदे नज़र आ रहे हैं रेड और येलो, उसको हम एक सिंगल बीनेंगे और यहाँ पे जो उल्टे फंदे नज़र आ रहे हैं उसे हम वापस से नीचे से बीनेंगे। तो यहाँ पे अब हम ऊन को चेंज करेंगे और ये देखिए हम येलो कलर के ऊन के बीच में अब हम रेड कलर का इस्तेमाल करते हुए इस तरीके से फंदे नीचे से निकालेंगे और इस फंदे को ऊपर से एक ही बीनेंगे और इसे वापस से हम यहाँ से बीनेंगे।
और जो हमने डबल धागे हैं उसको हमने सिंगल बीनना है। और ये जो हमने फंदे बनाए हैं उसे हम नीचे से, इस वाले गांठ के नीचे से इस तरीके से सीधा बीनेंगे। तो इस तरीके से हमें इसे कंप्लीट कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, ये डिजाइन का थर्ड रो है। तो थर्ड रो में कुछ इस तरीके से ही हमें कंप्लीट करना है। जो डबल ऊन नज़र आ रहे हैं उसे हम सिंगल बीनेंगे और जो यहाँ पे सिंगल कलर के ऊन नज़र आ रहे हैं उसे हम एक फंदे नीचे करके बीनेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से नज़र आ रहे हैं। अब हम वापस से आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड में वापस से हमें एक फंदे निकाल करके बीनने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से पहले को हम उतार लेंगे और उसके बाद फिर एक फंदे इसके ऊपर से लेकर के इसमें और फिर ये हम दोनों का एक करेंगे। फिर एक फंदे सीधे, फिर यहाँ नीचे से देखिए यहाँ पे ये फंदे नज़र आ रहे हैं, इसको हम ऐसे बीनेंगे, वापस से एक फंदे सीधे और ये देखिए इसको चढ़ा करके दोनों का हम एक करेंगे। एक फंदे सीधे, एक फंदे को दो फंदे का एक फंदा करना। बस इसी तरीके से आप रिपीट करते जाएंगे डिजाइन को और आसान तरीके से आप इस डिजाइन को बना सकती हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से एक फंदे को हमें सिंपल ही बीनना है और सेकंड फंदे को रॉन्ग साइड से है ये, और सेकंड फंदे को हम इस तरीके से एक फन ऊन पर चढ़ा करके और इसे इस तरीके से सीधा बीनेंगे। तो ये कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा है। अब हम आ जाते हैं येलो कलर के ऊन को लेकर के। तो ये जो डबल फंदे हैं उसे हम सिंगल बीनेंगे। देखिए इस तरीके से। अब हम अलग कलर के ऊन ले लेंगे। यहाँ पे देखिए एक सिंगल ऐसे, और ये जो हमने डबल सिंगल कलर के ऊन नज़र आ रहे हैं उसके नीचे से हम इस तरीके से लेके जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से पैटर्न उसी को रिपीट करते जाएंगे, बस ऊन का कलर जो है हम चेंज कर देंगे।
ये एक्स्ट्रा है तो इसे भी हम ऐसे ही बीन लेंगे। तो ये कुछ इस तरीके से नज़र आएंगे। इसी तरीके से आप जो है बनाते जाएंगी तो ये बहुत ही खूबसूरत से बॉर्डर डिजाइन बन करके तैयार हो जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे येलो के बाद मैंने पिंक दिया है तो यहाँ पे रेड आ गया है। अब जो है इसी तरीके से आप इस डिजाइन को, ये ऊन फर वाले ऊन है सो इस वजह से ये ब्राइट चम चमक रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को ये डिज़ाइन पसंद आएंगे। अगर पसंद आते हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर लें और अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं हमारे चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching my video. Thank you.